नमस्कार दोस्तों, आपका मेरी चानल ट्यूटर्स पर स्वागत है, आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वह है प्रेशर, तो प्रेशर होता क्या है, जो भी आप फोर्स एक एरिया पर अप्लाई करते हैं, उसको प्रेशर बोलते हैं, प्रेशर और थ्रस्ट में फरक है, प्रेशर एक स्केलर कॉंटिटी है, इसमें कोई भी डारेक्शन का नहीं होता, पर जैसे आप बोलोगे कि प्रेपेंडिकुलर फोर्स जो मैंने एक एरिया पर लगाया, तो वह हो जाता है थ्रस्ट, तो आज हम पढ़ेंगे प्रेशर के बारे में या, प्रेशर होता है फो बहुत ही सिंपल फॉर्मुला है और वह फॉर्मुला इस ट्राइंगल से असानी से निकल सकता है, एक सेकंड रुके ज़रा मैं पैन के इंग ज़रा बदलो, तो वह जो फॉर्मुला है वह इस ट्राइंगल से बहुत एजली निकल सकता है, तो क्यो है आप एक ट्राइंगल उसमें आप F, P, A ये टर्म्स को मेंशन कीजिए और मेंशन करने के बाद एक होरीजॉंटल लाइन बनाईए F और P के बीच में ये उपर से नीचे के बीच में ट्राइंगल को काटता हो और एक सीधी वर्टिकल लाइन बनाईए ऐसे जैसे P और A के बीच में दिख रही है ये करने के बाद अगर मुझे प्रेशर का फॉर्मला निकालना है तो मैं क्या करूंगे मैं लिखूंगे प्रेशर क्योंकि मुझे pressure का formula निकालना है तो मैं लिखूंगी pressure equals और बाखे की जो दो term है वो है F और A F force के लिए और A जो है वो area के लिए इन दोनों के बीच में जो line आ रही है वो ये वाली है ये line है हमारी जो division को denote करती है तो मैं यहाँ लिख दूंगी division, simple दुबारा देख लेते हैं, triangle जो है उसकी जो बीच की line है वो दिखाती है division के sign को और जो ये pressure area के बीच की line है ये दिखाती है multiplication को अगर मुझे pressure को निकालना है तो मैं लिखूंगी p, क्योंकि मुझे ये निकालना है मैं लिखूंगी p equals बाकी की जो दो terms बची फिर मैं उनका नाम लिखूंगी force और area ये लिखने के बाद अब मैं दिखूंगी कि force और area के बीच में कौन सी line आ रही है तो वो ये वाली line है और ये line denote करती है division को तो simply मैं यहाए division का sign बना दो मेरा formula आ गया p equals f divided by a एक और बाद कर लेते हैं बिल्कुल सही है एक और कर लेते हैं अगर मुझे for example निकालना है force का तो मैं क्या करूंगी मैं लिखूंगी f equals बागी की दो terms क्या बची p और a correct ये लिखने के बाद अब मैं देखूंगी कि p और a के बीच में कौन सा symbol है वो है multiplication का तो simple मैं यहां पर लिखूंगी multiplication का sign तो मेरा formula आ गया f is equal to p times a आशा करते हैं आपको इतना समझ आया होगा एक बार देख लेते हैं जो हम mostly यहां यूज करेंगे वो formula है p equals f by a का और इस triangle सा आप easily किसी भी अगर आपको area का निकालना है तो हो गया f divided by p अब किसी का भी formula बहु अगर mechanical force है electrostatic force है gravitational force है कोई भी force है उसके जो unit होती है वो है newton denoted by capital N और area की standard unit क्या होई ही meter square क्योंकि meter जो है वो मेरी SI unit length की है तो area होता है length times breath यह किसी भी चीज का मतलब altogether meter square यह हो गया तो मेरी unit जो pressure की आई वो है newton meter square इसकी एक और unit है जो scientist Pascal ने दी थी जिसको हम लिखते ह से इसमें याद रखेगा जो P होता है वो हमेश्या capital में होता है तो यह है Pascal which is denoted by PA एक बार देख लेते हैं SI unit of pressure is newton per meter square ऐसे लिखा जाता है या फिर Pascal जो कि PA से लिखा जाता है इसका formula है P equals F by A अब हम P F और A का relation देखेंगे सबसे पहला relation है मानिया अगर मेरा A constant है उससे बह अब हम इस question पर based इस formula पर based एक question solve करेंगे तो question है what is the pressure exerted simple हमें पता है pressure का formula क्या हमारा P is equal to F upon A सबसे पहले आप ना formula लिख लिए जए और उसके बाद हम देखते हैं क्या हमारे पास कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन अब मेरा वैसे तो यह square है मुझे कैसे पता square है क्योंकि इसकी जो length है और breath है वो same length की है वो same 2 meter 2 meter है बद अगर आपको नहीं पता तो simple rectangle का formula लगाए 2 times 2 4 meter square area भी आ गया अब मैं units देखूंगी force मेरा newton सही area मेरा meter square बिल्कुल सही अगर यह centimeter में होता या kilo meter में होता तो मैं इ now अब मैं क्या करूंगी अब मैं formula लेखके formula में values put करूंगी तो f में आया 700 newton a में आया 4 meter square तो मेरा answer जो है वो आया 175 और unit मैंने लगा दी पास्कल यहाँ पे मैं newton per meter square भी लगा सकती थी उसमें भी कोई issue नहीं है दोनों में से एक लेकिन दोनों में से एक unit ज़रूर आनी से अब प्लीज यूनित लगाना मत भूलेगा इसके marks कट जाते हैं exam में इतना समझ आया अब हमने अब तक कर लिया है formula p equals f by a अब अगर मेरा area constant है नीचे का denominator constant है तो मेरे पास आता है relation p is directly proportional to force मतलब अगर मैं किछी चीज में बहुत force लगांगी तो pressure भी जादा लगेगा जैसे उससे वो अंदर ही चला जाएगा समझ रहें pressure से जो कील है वो दिवार में धस जाएगी तो जितना जादा force लगाएंगी उतना जादा pressure लगेगा दूसरा है अगर मेरा force constant है तो area से तो pressure जो होता है वो मेरा area से inversely proportional होता है इसमें मैं क्या करूंगी एक pen लीजिए और दोनों निशान नी दबने का निशान और जो दूसरा end है जो smooth part है वहाँ पे आपकी finger pick कोई print नी बनेगा तो इससे हमें पता लगता है कि यहाँ पर जादा pressure लगा क्योंकि यह area कम था इसका मतलब जितना कम area उतना जादा pressure इसी basis पे बहुता ही चीजें जो आपने आस-पास देखी up on area right तो जो भी मेरा यहाँ पे चीज लिखी होती है अगर मुझो उससे relation निकालना है तो जो भी formula equal to के इस side पे right side पे numerator में होता है वो सारा होता है directly proportional और जो भी सब denominator में होता है वो सब होता है inversely proportional तो अगर उपर मेरी 2 terms होंगी तो जो यहाँ का term है left hand side का term है वो उन दोनों terms के directly proportional होगा simple तरीका हो गया अब हम देखते हैं कि यह इस formula पे base कौन कौन सी चीजे होती है हमारे आसपास so सबसे पहले है cutting edge of a knife is sharp इसका simple relation है P is inversely proportional to area आये देखते हैं कैसे तो आपने देखा होगा कि लोग butter knife यूज करते हैं butter लगाने के लिए और कुछ काटने के लिए butter knife य नहीं काट सकते हैं आप चकू से काटेंगे क्यों क्योंकि butter knife का जो edge होता है वो sharp नहीं होता है but एक knife का जो end होता है वो नुकीला होता है क्यों होता है वो sharp क्योंकि जितना कम जितना ज्यादा sharp होगा उतना कम area होगा जितना कम area होगा उतना ज्यादा pressure apply होगा क्योंकि pressure जो हो ऐसा क्यों हो रहा है ठीक है वो इसले देता है मतलब अगर आपके पास तीन गिव रीजन वाई आएंगे तील आप तीनों में बताएंगे relation कौन सा आप यूस कर रहे हैं उसका एक अलग से point होता है ठीक है उसका अलग से marks होते हैं जो भी marking scheme है उसका अलग से define क्या होता है तो आप यहां पे लिखेंगे कि cutting edge of a knife is sharp because the because when the cutting edge is sharp the area in contact will be less and since pressure is inversely proportional to the area hence the pressure that will be applied will be more hence we would be we will easily be able to cut the object that is by cutting edge of a knife is sharp yeah second bags have broader straps चौडे straps होते हैं क्यों होते हैं क्योंकि जब वो चौडे straps होते हैं तो area जादा होता है since pressure is inversely proportional to area तो जो pressure apply होता है वो कम होता है इसी लिए bags have broader straps next next is nails have pointed end so pointed end मतलब area जो है वो कम हुआ since area is less तो मेरा pressure applied would be more because pressure is inversely proportional to area तो वो दिवार में जा पाएगा पढ़ना मुश्किल होगा next sharp heels are difficult to walk in on smooth grounds sharp heels मतलब नुकीली heels राइट so heels ऐसे होंगी इसका मतलब जो tip है जो ground पे होगा वो area उसका कम होगा क्योंकि area कम होगा और मेरा pressure जो है वो inversely proportional है area के तो जब area कम होगा इसका मतलब pressure जादा होगा इसका मतलब smooth ground में वो अंदर धस जाएगी correct so इसलिए sharp heels are difficult to walk in on smooth grounds next syringe has pointed took syringe होती है सुई जो आपको लगती है जो doctor लगाता है so syringe जो है वो skin के अंदर जाना होता है so क्योंकि उसे skin के अंदर जाना होता है इसका मतलब pressure हमें कम pressure में अंदर चल जाएए ऐसे ज़ता है नी कि skin में बिलकुल धक्का मारोगे right So, pressure हमें कम लगाना पड़े, तो इसलिए हम क्या करेंगे? हम या तो force बढ़ा देंगे, या area कम कर देंगे. अब force ऐसे वोई धक्के वाली बात आगे, वो तो करना नहीं है, तो इसलिए area कम होता है. Since, इसमें आप लिखेंगे, has pointed tip, because that will give it less area, and since pressure is inversely proportional to area, so the pressure applied would be more and syringe would easily be able to penetrate our hand. ठीक है? अगला है, potters keep a round piece of cloth on their head. तो potters आपने देखा होगा, kooli जो होता है, वो उपर ना head पर एक round piece of cloth रख भीता है. ये क्यों होता है? ये होता है, because, जब आपका उपर एक round piece of cloth रखा होता है, तो area बढ़ जाता है. Since pressure is inversely proportional to area, तो जैसे area बढ़ा, आपके सर पे कम pressure लगेगा. अगला, Buildings have wide foundation. Buildings की नीचे जो foundation होती है, वो चौड़ी होती है. वो चौड़ी क्यों होती है? वो चौड़ी इसलिए होती है, ताकि उपर सी जो pressure लग रहे हैं, जब हमारा area जादा होगा, तो pressure apply काम होगा, तो उपर जो building पूरा उस foundation पे pressure लगा रहे है, वो कम हो जाएगा. Because pressure is inversely proportional to area. I hope the pressure is clear to you. यह दो टाइप का होता है, liquid pressure and air pressure, basically fluid pressure, हम वो next उसमें पढ़ेंगे. Let's just summarize quickly what we have just done. So pressure जो है, वो basically, it is a force that is applied per unit area. Force pressure का formula होता है, P equals F divided by A. Next, यह scalar quantity होता है, thrust जो होता है, वो एक vector quantity होता है. इसकी अशा unit है, Pascal की PA, which is denoted by PA. दूसरी unit है, Newton per meter square. It depends directly on the force, which is applied and indirectly on the area. जैसे आप देख सकते हैं, कि यह जो brick है, यह जब sponge पे खड़ी है, तो क्योंकि एरिया हमारा जादा लग रहा है, तो प्रेशर हमारा कम लग रहा है, तो प्रेशर हमारा जादा हो गया. और जब यह horizontally lie करी है, तो क्योंकि एरिया हमारा जादा है, तो प्रेशर अपलाइट कम है. Next topic जो हम करेंगे, वो fluid pressure है. अगर आपको इस topic से related कोई भी डाउट है, प्लीज कमेंट सेक्षिन में जरूर लिखेगा. Science of Maths की वीडियो हमारी चानल पे अवैलेबल है. अब प्लीज इस वीडियो पे लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलियेगा. And also please press the bell icon. Thank you so much हमारी अगली वीडियो तक. Stay safe, stay healthy. Bye.